Hello and welcome guys on my YouTube channel. तो गाइज आज मैं आपको देने वाला हूं MCPE 1.19 के लिए डैमेज इंडिकेटर या हेल्थ इंडिकेटर एड ऑन। अभी गाइज जिनको नहीं पता डैमेज इंडिकेटर एड ऑन क्या होता है तो सबसे पहले उनको बता दूं गाइज, इस एड ऑन के यूज से आप किसी भी प्लेयर या किसी भी मॉब की हेल्थ देख सकते हो। उस प्लेयर या मॉब की कितनी हीलिंग बढ़ रही है या कितनी हीलिंग घट रही है आप ये सभी देख सकते हो। उस प्लेयर या मॉब के ऊपर एक हीलिंग बार आ जाता है। जैसा कि गाइज मेरे सर पर या इस ज़ॉम्बी के सर पर आपको ये ग्रीन हीलिंग का बार दिख रहा होगा। अभी गाइज अगर मेरी हेल्थ कम होगी तो ये पहले येलो होगा, फिर उसके बाद रेड हो जाएगा। अगर गाइज मेरी हीलिंग इधर से बढ़ेगी तो ये ग्रीन हो जाएगा। गाइज ये ही होता है हेल्थ इंडिकेटर। अभी गाइज आप इस हेल्थ इंडिकेटर को कैसे डाउनलोड कर सकते हो और अपने गेम में कैसे यूज कर सकते हो, तो गाइज इस एड ऑन की डाउनलोड लिंक आपको इस वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल जाएगी। उधर से आप सबसे पहले इसको डाउनलोड कर लेना। तो गाइज 1 MB का एड ऑन है, आप जैसे ही इस पर क्लिक करोगे ये डाउनलोड हो जाएगा। अभी गाइज इस एड ऑन को डाउनलोड करने के बाद आपको अपने फ़ोन के फाइल मैनेजर या आपके फ़ोन में जेड अचीवर है तो उधर चले जाना है। अभी गाइज आपको उस वाले फोल्डर में जाना है जिधर ये पैक डाउनलोड हुआ होगा। तो गाइज आपको डैमेज इंडिकेटर कर कर इस पैक की जिप फाइल मिल जाएगी। आपको इस जिप फाइल को रीनेम करना होगा। सिंपली इसके पीछे डॉट जिप को हटा देना है और इसको MC pack तक रहने देना है। उसके बाद जब आप इसके MC pack पर क्लिक करोगे तो डॉक्यूमेंट का ऑप्शन आएगा। आप जैसे ही डॉक्यूमेंट पर क्लिक करोगे तो माइनक्राफ्ट का ऑप्शन आएगा। आपको माइनक्राफ्ट ओपन कर लेना है। उसके बाद ये एड ऑन आपके गेम के अंदर इंपोर्ट होना स्टार्ट हो जाएगा और थोड़ी देर बाद सक्सेसफुली गेम के अंदर इंपोर्ट हो जाएगा। अभी गाइज आपको इस एड ऑन को अपने जिस भी वर्ल्ड में यूज़ करना है आपको उस वर्ल्ड के पेंसिल वाले आइकन पर क्लिक करना है। उधर से आपको उस वर्ल्ड के रिसोर्स पैक में जाना है और फिर माई पैक्स में उधर आपको इसका डैमेज इंडिकेटर कर कर एड ऑन मिल जाएगा। आपको उस एड ऑन को एक्टिवेट कर देना है और अपने वर्ल्ड को प्ले कर देना है। गाइज जैसे ही आप वर्ल्ड में एंटर करोगे तो सभी मॉब्स के ऊपर हीलिंग बार आ जाएगा और गाइज उस हीलिंग बार के आगे आपको उस मॉब के हार्ट शो करेंगे। मतलब गाइज किस मॉब के पास कितनी हीलिंग होती है, उनके पास कितने हार्ट्स होते हैं, आप सभी देख सकते हो। अगर गाइज आप किसी भी मॉब पर अटैक करते हो तो वन शॉट में उस मॉब की कितनी हेल्थ कम होती है। और गाइज किसी भी मॉब पर स्वॉर्ड से, बो से, एक्स, पिकैक्स या किसी भी टूल से या गाइज बिना किसी टूल के यदि आप किसी भी मॉब पर हिट करते हो यानी कि अटैक करते हो तो गाइज उसको कितना डैमेज पड़ता है और गाइज वो टूल कितना डैमेज करता है आप ये भी चेक कर सकते हो। और गाइज ये जो हार्ट्स वाला हीलिंग बार होता है, जब किसी भी मॉब की हीलिंग फुल होगी तो गाइज ये ग्रीन कलर का होगा और गाइज जैसे जैसे उसकी हेल्थ कम होती जाएगी अगर मिडल में आ जाएगी तो ये येलो टाइप का हो जाएगा और गाइज यदि उस मॉब की हेल्थ बिल्कुल ही लो हो जाएगी तो ये रेड हो जाएगा और जैसे जैसे उसकी हेल्थ इंक्रीज होगी तो ये फिर से ग्रीन हो जाएगा। अभी गाइज आप इस एड ऑन को अपने सर्वर या मल्टीप्लेयर में भी यूज़ कर सकते हो। इसे आप जब भी PvP वगैरह या अपने किसी भी फ्रेंड या प्लेयर से फाइट करोगे तो आप सामने वाले प्लेयर की हेल्थ देख सकते हो। और गाइज इस एड ऑन का जो सबसे ज़्यादा यूज है वो है 1.19 में जो न्यू मॉब ऐड हुआ है वार्डन। गाइज उसकी हेल्थ काफ़ी ज़्यादा होती है। हम जब वार्डन को मारने के लिए जाते हैं तो हम बस उस पर अटैक करते रहते हैं, हमको पता नहीं लगता उसकी कितनी हेल्थ कम हो रही है या अभी उसकी कितनी हेल्थ और बाकी है। लेकिन इस एड ऑन की मदद से आप देख सकते हो वार्डन की कितनी हेल्थ कम हो रही है और अभी उसको मारने के लिए हमको कितना और डैमेज करना पड़ेगा।
तो गाइस कुल मिलाकर बात इतनी है, काफ़ी ज़्यादा यूजफुल एड ऑन है, आप इसको अपने गेम के अंदर ट्राई कर सकते हो। इसकी डाउनलोड लिंक आपको वीडियो के कमेंट बॉक्स में मिल ही जाएगी। बाकी गाइस अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो प्लीज़ से लाइक करना, चैनल पर नए हो तो रिक्वेस्ट है सब्सक्राइब करना। Thanks for watching.